shahrukh khan का बेटा Aryan Khan ड्रग्स case में बरी हो चुका है। आर्यन अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुका है। आर्यन बॉलीवुड इंडस्ट्री में एज ए डायरेक्टर डेब्यू करने की तैयारी भी कर रहा है, लेकिन आर्यन की नाराज़गी Media से वैसी की वैसी है। जी हाँ, आर्यन जब भी किसी पब्लिक इवेंट में आता है और जिस तरीके से वो Media के सामने एटीट्यूड दिखाता है, उससे साफ झलकता है कि आर्यन ने Media को अभी तक माफ़ नहीं किया है ड्रग्स case वाले इंसिडेंट के बाद। आर्यन हाल ही में मुंबई में एक पार्टी में शामिल हुआ। इस पार्टी में आर्यन अपने पूरे सिक्योरिटी टीम के साथ पहुंचा। इस दौरान पापराजीज जो आर्यन को कैप्चर करने के लिए वहां खड़े थे, वो आर्यन आर्यन चिल्लाते रह गए, लेकिन आर्यन तो गाड़ी से उतरकर सीधे ही वेन्यू के अंदर चला गया। उसने पापराजीज और कैमरास की तरफ ना देखा ना पोज किया।
Aryan भाई, Aryan भाई, Aryan भाई, Aryan भाई, Aryan भाई, Aryan भाई, Aryan भाई।
कैमरा जिसके लिए ये कमाते हैं, कैमरा जिसके सामने shahrukh khan ने पूरी जिंदगी बिताई है, उसी कैमरा को आर्यन ने अपनी जिंदगी में बैन किया हुआ है। वो पापराजीज के सवालों का ना जवाब देते हैं ना उनके लिए रुकते हैं। सोशल Media पर एक बार फिर से इस वीडियो के वायरल होने के बाद लोगों के रिएक्शंस आ रहे हैं और लोग कह रहे हैं कि इसमें एटीट्यूड बहुत है, अभी तक कुछ बना नहीं, काम करके दिखाया नहीं, प्रूव किया नहीं और उससे पहले ही घमंड इसके अंदर आ चुका है। एक यूज़र ने कहा, जब कोई Ignore करे तो आप उसको डबल Ignore करो, आप इसको इतनी रिस्पेक्ट मत दो। वहीं एक और ने कहा, क्यों दिखाते हो इसको बार-बार, इसने कुछ अचीव नहीं किया है, बस ड्रग्स पार्टीज की है। वहीं एक यूज़र का कहना है कि Media के सामने आर्यन की चुप्पी का कारण उसके पिता shahrukh khan है। shahrukh khan ने ही आर्यन को मना किया है Media के सामने मुंह खोलने से, क्योंकि वो कुछ भी बोलेंगे वो उनके खिलाफ जा सकता है, इसीलिए आर्यन को चुप रहने के लिए उनके घर से कहा गया है। आपको बता दें कि ऑलरेडी आर्यन अपने नए प्रोजेक्ट की शुरुआत कर चुके हैं। वो अपने पिता की तरह बतौर एक्टर इंडस्ट्री में नहीं डेब्यू कर रहे हैं, बल्कि बिहाइंड द कैमरा से वो इंडस्ट्री को देखेंगे और film इंडस्ट्री में कदम रखेंगे। वो राइटर डायरेक्टर के तौर पर डेब्यू करने जा रहे हैं।